हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube चैनल पे। दोस्तों मैंने कल आपसे रिक्वेस्ट किया था कि जितने भी लोग Instagram से जुड़ना चाहते हैं, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से भी जुड़ सकते हैं। और आईटीआई जो परीक्षा है उसके खिलाफ हम कुछ यहां पर जानकारी भी आपको दे सकते हैं उसके माध्यम से, या कोई भी आपकी ज़रूरतमंद जानकारी हो या किसी भी प्रकार की आप जानकारी चाहते हैं तो वहाँ पर आप डायरेक्ट वहाँ से पूछ भी सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन किया, लेकिन अभी तक बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है। तो जितने भी लोग Instagram ज्वाइन करना चाहते हैं, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप वहां से भी जाकर फॉलो कर सकते हैं, या आप कमेंट में सबसे ऊपर जो जिसने कमेंट किया है उसके कमेंट में जाइए, देखिए वहां पर हमने Instagram का लिंक दिया है, आप वहां से भी जुड़ सकते हैं। दोस्तों ये जानकारी है ITI exam 2020 को लेकर, जैसे कि मैंने आपको कल बताया था प्रदर्शन के बारे में, तो आईटीआई के छात्रों की क्या मांग है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि जो पुराने बच्चे हैं, जो सेमेस्टर वाइज बच्चे थे, उनका अभी तक अंक जो है शून्य शून्य ही दिखा रहा है। बहुत सारे लोगों ने उसके लिए अप्लाई किया था फॉर्म, जो भी प्रोसीजर था आईटीआई डीजीटी को भेजा, लेकिन अभी फ़िलहाल उनका नहीं हुआ है। वो तो बात हो गई वहाँ पर सेमेस्टर वालों के, लेकिन इस समय जो परीक्षा के रिगार्डिंग जो यहाँ पर जानकारी निकल के आ रही है कि offline होगा या आनलाइन होगा, आनलाइन होगा तो क्या माध्यम होगा, क्या उसकी प्रोसीजर रहेगा, सारी जानकारी यहाँ पर लेके आया हूँ आपके लिए। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, और जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे कि दोस्तों आप सभी को मालूम है कि एक अनऑफिशियली तरीके से आपका टाइम टेबल जारी कर दिया गया है, लेकिन अभी फाइनली इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर ऐसा कुछ भी नहीं जिक्र किया गया है कि आपकी परीक्षा कराई भी जाएगी या नहीं कराई जाएगी, या ऑनलाइन होगी या offline होगी। लेकिन डिस्ट्रिक्ट का एक लेटर आया था जिसमें साफ जाहिर किया गया था कि जो पुराने स्टूडेंट है अर्थात जो सेमेस्टर वाले थे उनका जो परीक्षा होगा offline होगा, लेकिन यहाँ पर जो ईयरली वाले हैं जैसे कि फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनका जो परीक्षा होगा आनलाइन होगा। तो उसी के संबंध में आईटीआई के सभी छात्र यहां पर प्रदर्शन कर रहे हैं और यहां पर इनकी क्या मांग है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कर देने वाला हूं। तो यदि आप Instagram पर नहीं जुड़े हैं तो Instagram पर जुड़ लीजिए, वहां पर बहुत सारे स्टूडेंट जुड़ चुके हैं और जो भी जानकारी आ रही है वहां पर फॉलो कर रहे हैं और वहां पर सारी जानकारी पा रहे हैं। तो सभी लोग जाइए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर कमेंट जो है जिसने नहीं किया कमेंट कीजिए और इसमें आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आज की जो जानकारी निकल के आ रही कुछ इस तरह से निकल के आ रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं जो विद्यार्थियों की मांग है कुछ इस प्रकार की है कि ऑनलाइन परीक्षा को लेकर यहाँ पर साफ लिखा गया है कि विद्यार्थियों को ऑनलाइन परीक्षा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अब रीज़न क्या है क्यों नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप सभी को मालूम है कि इस बार तो पढ़ाई भी नहीं हुआ, ये महामारी के चलते इस बार पढ़ाई भी नहीं हुआ, जिसमें यहाँ पर कंप्यूटर के माध्यम से परीक्षा कराने का निर्णय भी लिया गया, लिया गया है और उसी के विरोध में ये बच्चे और जितने भी प्रधानाचार्य चाहे गवर्नमेंट के हो चाहे प्राइवेट के हो, यहाँ पर प्रदर्शन करें। उनकी कुछ मांगे हैं और उस कुछ शर्तें भी हैं जिसके अनुसार वो प्रदर्शन करें। यदि वो मांगें पूरी हो जाती है तो प्रदर्शन खत्म हो जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो जानकारी निकल के आ रही है, विद्यार्थियों की ऑनलाइन परीक्षा नहीं होनी चाहिए क्योंकि ग्रामीण अंचलों के छात्र आज भी कंप्यूटर से दूर है। सही बात है, यहाँ पर ऐसा होता है प्राइवेट कॉलेजों में कि वहाँ पर एडमिशन तो हो जाता है लेकिन वहाँ पर सारी व्यवस्थाएं नहीं हो पाती। यदि व्यवस्थाएं ही नहीं हो पाती है तो वहाँ पर कंप्यूटर की सुविधा क्या हो गया। हालांकि सारे कॉलेज ऐसे नहीं है, लेकिन फिलहाल जैसे भी कॉलेज है वहाँ पर कुछ ऐसे भी कॉलेज है जो कि ऐसी व्यवस्थाएँ नहीं है। इसी के रिगार्डिंग यहाँ पर सारे जो प्रधानाचार्य उन्होंने यहाँ पर आवाज़ उठाया था। मैंने कल एक वीडियो के माध्यम से आपको बताया था, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप वीडियो देख सकते हैं। इसमें आगे लिखा गया है कि उन्होंने कहा कि आईटीआई छात्रों के अंक पत्र प्रमाण पत्र संस्थान द्वारा जारी किए जाएं और प्रधानाचार्य के हस्ताक्षर तो ताकि उसकी प्रामाणिकता बनी रहे। और उन्होंने कहा कि यह मांगें हमारी केंद्र सरकार से है, जिन्हें विद्यार्थियों के हितों को ध्यान में रखकर तत्काल पूरी करना चाहिए। मतलब कि ये जो मांगे हैं भारत सरकार से, ठीक है, अर्थात केंद्र सरकार से। और वहाँ पे साफ इन्हों का कहना है कि जो आप परीक्षाएं होनी चाहिए, यदि ऑनलाइन भी कराई जाती है तो उसके लिए पहले से पढ़ाई ज़रूरी है, क्योंकि अभी ग्रामीण क्षेत्र में जो आईटीआई संस्थान है वहाँ पर कंप्यूटर उपलब्ध नहीं है और जि-, जितने भी छात्र वहाँ पे एडमिशन लिए हैं यदि उनको कंप्यूटर का नॉलेज नहीं है तो वो परीक्षा कैसे दे पाएंगे। तो इस तरह बहुत सारी समस्याएं हैं जो कि इन्होंने लेकर आवाज़ उठाई है। तो आपको क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ऑनलाइन परीक्षा होना चाहिए या ऑफलाइन होना चाहिए, कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस तरह से कोई भी जानकारी आती है तो आपको मिलती रहेगी।